और धनिया वगैरह मिला के जिससे वह स्वाद युक्त बने। तो आंवले का सेवन हर दृष्टि से इसके लिए बहुत ही उत्तम रहता है। इसलिए इसी का नाम आंवला नवमी है और अक्षय नवमी है। और हर व्यक्ति सुख चाहता है। दुनिया में कोई भी सर्वः सुखम कामयते न कोपि दुखम, ये वेद वचन है। हर व्यक्ति केवल सुख ही चाहता है और सुख चाहता है इस दिन जो सत्कर्म करेगा उससे उसको सुख की प्राप्ति होगी, हमारी इच्छा की पूर्ति होगी। इसीलिए इसका नाम इच्छा नवमी भी कहा जाता है। तो इसके तीन नामों की ये सार्थकता है। कार्तिक के महीने में उस आंवले में भी यदि तुलसी दल डाल दिया जाए तो उसका और भी महत्व बढ़ जाता है। तो निश्चित रूप से अक्षय नवमी हमारे लिए अक्षय सत पुण्य फल को प्रदान करने वाली है।